तो गाइस में लेकर आ गया हूँ YouTube के official कुछ updates है जो की YouTube ने launch करते हैं तो मैं आप लोगों बता दू इन updates में से न मुझे काफी एक दो update तो काफी गजब के लगए इससे क्या होगा आपका जो चैनल है वो secure भी हो जाएगा और कुछ updates में न तो आपका time भी बच जाएगा वीडियो uploading करते वग तो इन सभी updates के बार में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं लेकि guys आपने अगर वीडियो को लाइक किया है तो वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो के सब सब चैनल को भी subscribe कर देना तो चले हम सभी updates के बारे one by one जान लेते हैं तो number first हमारा update यह निकल के आ रहा है जो कि हम community guideline के post पर ना किसी भी links को upload कर देते थे या link को लगा देते लेकिन link हमारे description के नीचे रहता है यानि कि वह more के option के नीचे जा जाता है लेकि उससे क्या होता था audience या community tab पर कोई भी react करता है तो वह more के option पर click नहीं करता है तो इसके बाद YouTube ने इस street को समझा और नीचे वीडियो पोस्ट के नीचे tag वीडियो लागा दिया अब आप इस tag वीडियो पर click करोगे ना तो आप उस वीडियो पर redirect हो जाएगे इससे आपका वीडियो community post से भी वाईरन हो सकता है तो second update ये निकल के आ रहा है कि हम YouTube में वीडियो अप्लोड करते समय आप वीडियो का thumbnail लगा सकते हो इससे पहले हम YouTube का वीडियो अप्लोड करने के बाद हम को YouTube studio की application चाहिए होते है वीडियो का thumbnail लगाने में और सारा कुछ edit करने में तो इसकी कोई जरूरत नहीं है आप डायरे की YouTube पे भी वीडियो अप्लोडिंग करते समय थमने लगा सकते हो इससे आपका वीडियो अच्छा सा upload हो जाएगा तो हमारा तीसरा update यह नहीं करके आया है खास करके मुझे यह काफी गजब का लगा और मुझे तो पसंद आएगी अप्लेट जो की है fake comment spam के बारे में आपको भी यह update कैसे लगे आप comment करके बता सकते हो और यही था हमारा आज का वीडियो तो आपको कौन सा update इसमें से काफी गजब का लगा वह भी आप comment करके बता सकते हो तो धन्याद हम मिलते हमरे next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and take care